इस वीडियो में हम लोग कोल माइंस रेगुलेशन जो 1957 है उसके रेगुलेशन नंबर वन सिक्स 116 को देखेंगे। इसमें क्या बोलता है कि कोल सीम्स को हम लोग वेरियस डिग्री ऑफ गैसीनेस के आधार पे क्लासीफाई करेंगे। वो क्या है, डिग्री वन है, डिग्री टू है, डिग्री थ्री गैसी माइंस है। तो डिग्री वन गैसी माइंस जैसे कि हमको पता है उसमें क्या है कि परसेंटेज ऑफ इन्फ्लामेबल गैस, जो इन्फ्लामेबल गैस का परसेंटेज है वो किसी भी पार्ट ऑफ माइंस जहां आदमी काम कर रहा हो या उधर से गुजर रहा हो, वहाँ जनरल बॉडी ऑफ एयर में 0.1% से ज़्यादा inflammable gas like methane, ethane, hydrogen ये सब नहीं होना चाहिए, ठीक है। दूसरा डिफिनेशन है कि कोल एक्सट्रैक्शन रेट पे, तो उसमें क्या होना चाहिए कि 1 metre cube per ton of coal mined methane emission 1 metre cube per ton of coal mined, यानी 1 मीटर क्यूब अगर हम लोग कोल निकाल रहे हैं तो मीथेन का एमिशन 1 मीटर क्यूब से कम होना चाहिए, ठीक है। डिग्री टू में क्या है कि इन्फ्लामेबल गैस का जो परसेंटेज है कोई भी पार्ट ऑफ माइन में वो 0.1% से ज़्यादा है तो उसको हम लोग डिग्री टू में बोल रहे हैं, ठीक है। और कोल एक्सट्रैक्शन के रेट से क्या बोलते हैं कि coal per ton of coal mined, यानी एक टन कोयला हम लोग निकाल रहे हैं उसमें से गैस कितना, एमिशन रेट कितना होना चाहिए, एक मीटर क्यूब से दस मीटर क्यूब के बीच, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और डिग्री थ्री में क्या है कि coal emission, methane emission rate per ton of coal mine, यानी एक टन कोयला निकाल रहे हैं तो मीथेन कितना निकलेगा, वो दस मीटर क्यूब से अगर ज़्यादा निकल रहा है तो उसको हम लोग डिग्री थ्री गैसी माइंस में क्लासीफाई करते हैं। तो ये रेगुलेशन बताता है कि हम लोग क्या करेंगे, कोल सीम को क्लासीफाई करेंगे based on degree of gassiness, यानी कि चीफ इंस्पेक्टर जो है वो किसी एक माइंस के किसी सीम को डिग्री वन, डिग्री टू या डिग्री थ्री माइंस में क्लासीफाई करने का अधिकार रखता है। ये अधिकार किसके पास है, वो चीफ इंस्पेक्टर के पास है। फिर रेगुलेशन इसी का पॉइंट नंबर टू क्या बोलता है कि अगर डिग्री, कोई भी डिग्री गैसी माइंस है, मान लो डिग्री टू था, तो हम लोग क्या करें, अगर हम लोग मैनेजर पा रहा है अगर कि, कि गैसीनेस वहाँ से ज़्यादा गैस निकल रहा है, मतलब सपोज वन से टेन मीटर क्यूब पहले निकल रहा था, अभी पंद्रह मीटर क्यूब निकल रहा है, तो वो डिग्री थ्री गैसी माइंस हो जाएगा। तो वो तुरंत क्या करेगा मैनेजर, चीफ इंस्पेक्टर को इन्फॉर्म करेगा कि हमारे माइंस में ज़्यादा गैस निकल रहा है, तो आप इसका डिग्री को टू को थ्री में चेंज करें। तो चीफ इंस्पेक्टर क्या करेगा, तीस दिन जब उसको आवेदन प्राप्त होगा उसके तीस दिन के अंदर वो खुद माइंस आएगा और वहाँ के गैसीनेस को कैलकुलेट करेगा और फिर उसको फर्दर डिग्री वन है अगर ज़्यादा निकल रहा है तो टू में करेगा, टू है तो उसको थ्री में करेगा, ठीक है।
और इसका थर्ड पॉइंट क्या बोल रहा है कि कोई सीम मान लो पहले डिग्री थ्री गैसी सीम था, अब वहाँ मीथेन एमिशन रेट कम हो गया, तो फिर क्या करेगा मैनेजर, इन्फॉर्म करेगा किसको, चीफ इंस्पेक्टर को कि हमारे यहाँ अब गैस कम निकल रहा है तो इसको अब डिग्री टू में कर दिए या डिग्री वन में कर दिए, जैसा केस है उस हिसाब से। तो चीफ इंस्पेक्टर क्या करेगा, तीस दिन के अंदर आएगा जब उसको वो नोटिस मिला है मैनेजर के थ्रू, और फिर वो आके उसके गैसीनेस को चेंज करेगा। तो किसी भी कोल सीम को डिग्री वन, डिग्री टू या डिग्री थ्री में क्लासीफाई करने का राइट किसके पास है, वो चीफ इंस्पेक्टर के पास है, ठीक है। और चीफ इंस्पेक्टर चाहे तो किसी को कोल माइंस का इंस्पेक्शन खुद करेगा, अंडरग्राउंड कोल माइंस का, और जैसा उसको ठीक लगेगा उस टाइप के उसको डिग्री में वन, टू या थ्री में डाल सकता है। और ऑनर, एजेंट और मैनेजर क्या करेगा, हर तीस डिग्री, हर तीस दिन में एक बार कितना गैस एमिशन रेट है उसको स्टडी करेगा, और जो स्टडी का रिजल्ट है उसको एक प्रॉपर फाइल में उसको अप टू डेट करते रहेगा, ठीक है। तो CMR का रेगुलेशन नंबर 116 यही बोलता है कि हम लोग कोल माइंस को डिग्री में वन, टू में, थ्री में क्लासीफाई करेंगे। किस कंडीशन पे, वो रेगुलेशन 145 में दिया गया है, लेकिन रेगुलेशन 116 क्या बोल रहा है कि उसको क्लासीफाई करने का अधिकार चीफ इंस्पेक्टर के पास है। और अगर अचानक कहीं कोई सीम में ज़्यादा गैस निकलने रहा है तो माइंस में ऑनर या एजेंट, माइन का ऑनर, एजेंट या मैनेजर क्या करेगा, प्रॉपर स्टेप लेगा, उसको प्रॉपर प्रिकॉशन लेगा, ठीक है। जैसे सपोज ज़्यादा गैस निकलने लगा तो वो ज़्यादा क्वांटिटी ऑफ एयर सप्लाई करेगा ताकि गैस डाइल्यूट होते रहे और वो परमिसेबल लिमिट के अंदर रहे। फिर जनरल प्रिकॉशन अगेंस्ट फायर इसी रेगुलेशन में दिया गया है कि ऑयल, ग्रीस या अदर जो इन्फ्लामेबल मटेरियल, जो ज्वलनशील पदार्थ है, उसको क्या करेगा, एक फायर प्रूफ इनक्लोजर के अंदर रखेगा, फायर प्रूफ बक्से के अंदर उसको रखेगा, ठीक है। और जो भी ग्रीस, ऑयल, पेट्रोल एक्सेस में है या वेस्ट है उसको क्या करेगा, सरफेस पे लाके रखेगा, ठीक। और कोई भी आदमी फ्लेम सेफ्टी लैंप या कोई दूसरा ज्वलनशील पदार्थ के नज़दीक कोई जलने वाला सब्सटेंस को या कोई आग को या कोई लाइट को नहीं रखेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही।